आज हम लोग लगनो ट्रिप को कंटिन्यू करेंगे अगर आपने लगनो ट्रिप का पार्ट वन एंड टू नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वहां से देख सकते हो पार्ट वन में मैंने रोट ट्रिप का experience शेयर किया है और पार्ट टू में historical places कोन कोन से है और उसका experience शेयर किया हूँ जो second day था second day में हम लोगों ने cover किया था छोटा इमम्रा, photo gallery और लुलू mall वो घुमने के बाद हम लोग दस्तर खुआन में डिनर किया और हम लोग होटिल चले गए रेस्ट करने थर्ड डे में हम लोग रेडी होकर निकल गए बड़ा इमामब्रा देख ले बड़ा इमामब्रा के वहाँ पार्किंग नहीं है इसलिए हम लोगोंने सोचा कैप करते है क्योंकि वहाँ पार्किंग करने के लिए दो किलोमेटर तूर वाल कलोक के वहाँ पार्किंग करना पड़ेगा इसलिए हम लोगोंने कैप करना ठीक समझा बड़ा इमामरा का गेट आपको रूड से ही दिखाई देती है बहुती बड़ा गेट है वो गेट क्रॉस करने के बाद एक और एंटरंस गेट है ये दो गेट के बीच में बहुती सुंदर गार्डन बनाया है बड़ा इमामरा 1784 को असवुद दौला ने बनवाई थी नाम में बड़ा है बट ये सेकेंड लाजिस्ट इमामरा है सबसे बड़ा इमामरा इंडिया में ही है अगर आपको पता है तो कमेंड में लिखकर बताओ वो कौन से जगपर है पड़ा इमामरा में एक मस्जीत, एक बाउली, एक में हौल और बुलबुलईया है बुलबुलईया देखने के लिए गाइट कमपलसरी है क्योंकि उसके अंदर थाउजन से ज़ादा पैसेज है और इतना अंधेरा है कि आप अगर उसके अंदर खो जाओ तो कभी निकल नहीं पाओगे अगर आपको चलने की दिक्कत है तो बुलबुलईया मजजाना क्योंकि बहुत चलना पड़ेगा बरा इमाम बरा देखने के बाद हम लोग चले गए अंबेटकर पार्क यह पार्क डेडिकेटेड है डॉक्टर बाबा साहिब अंबेटकर को जिनोंने हमारा constitution लिका है यह पार्क 107 एकर में पनवाया हुआ है इस पार्क के अंदर एक में मॉनुमेंट है जिसके अंदर डॉक्टर बाबा साहिब अंबेटकर का 32 feet का statue है ये पार्क गार्डन, फाउंटेन और 62 एलिफेंट के स्टैचू से भरा हुआ है एक और मॉनुमेंट है बट वो अंडर कंस्ट्रक्शन है इसलिए हम लोग वहाँ विजिट नहीं कर पाए गर्मी के टाइम पे ये पार्क मत विजिट करना क्योंकि वहाँ सीटिंग अरेंजमेंट है बट शेड नहीं है पार गूमते गूमते हम लोग बहुत ठक गए थे इसलिए हम लोग होटल चले गए रेष्ट करने और थर्ड डे को यहीं खतम कर दिये नेक्स्ट डे मॉर्निंग रेडी होके हम लोग वापस दुरगा खास्ता कॉर्नर चले गए खास्ता कॉर्नर में हम लोग ने कचोरी नाश्ता किया और लकनों को अलविदा कर दिया और निकल गए घोड़गाओं के लिए अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दो और सब्सक्राइब भी कर दो क्योंकि हम फिर से मिलेंगे एक न्यू वीडियो में तिल देन थैंक्स फॉर वाचिंग और बाई थास्टाइब लाइ जू अच्छा ने हुआ उडियो इन पच्छाम सब्सक्राइब ङूह बाई हुआए में झार में झांक्स टो क्योंकि हम यह बाई